आज का वीडियो स्टुडेंट्स, रिसर्चर और एकेडमिक पर्संस याने टीचर और प्रोफेसर्स के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि आज हम रिसर्च और टीचिंग के सबसे बड़े और करीब 140 साल पुराने पुब्लिकेशन याने एल्जवेर के 186 कोर्सेज और वेबनार को अटेंड करेंगे साथ ही इस तरह के सर्टिफिकेट आफ कम्पलीशन को भी पाएंगे तो हेलो एंड वेलकम साथियो आप सभी का वेलकम है इस चैनल पर जहां हम आज e-learning की दुनिया में जाएंगे आज मैंने उन कमेंट्स का भी ध्यान रखा जिन में आपने जॉब में यूज होने वाले सर्टिफिकेट कोर्स को बताने का कहा था तो इससे बड़िया प्लेटफर्म नहीं हो सकता क्योंकि एल्जेवेर की एहमियत टीचर, रिसर्चर, प्रोफेसर या स्टुडेंट से अच्छा कोई नहीं जान सकता और आप आज अचीव किये सर्टिफिकेट को जॉब में अपलाए कर सकते हैं और रेज्यूमे में भी मेंशन कर सकते हैं चलिए एंटर करते हैं एल्जेवेर अकेडमी में जहां काफी कुछ आपका इंतजार कर रहा है तो आए कुछ नया सीखते हैं दोस्तों एल्जेवेर साइंटिफिक टेकनिकल और मेडिकल कंटेंट को पब्लिश करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा पब्लिशिंग हाउस है साल भर में 4 लाग से भी ज्यादा आर्टिकल पब्लिश करता है 25 सो से भी ज्यादा जर्नल में किसी भी उम्र और कोई भी एजुकेशन का इंसान इन कोर्सेज और वेबनार को कर सकता है आईए इसके कुछ कोर्सेज और वेबनार को अटेंड करते हैं और साइटिफिकेट को अचीव करते हैं इससे पहले आप Google Chrome open कीजिए और टाइप कीजिए Researcher Academy Elsewhere Enter करने से आपको ये link दिखाई दे रही है इस link को select कर दीजिए जिससे आप website के main page पर आ गए हैं इस page के सबसे उपर learn और career path के साथ language और account का option भी है यहाँ पर free learning का बताया गया है जिससे research को improve कर पाएंगे ये main topic area है और नीचे धेर सारे courses दिखाई दे रहे हैं चलिए इन courses को करने के लिए अपना account बना लेते हैं यहाँ से इस icon को pick कर लीजिए ऐसा करने से आपको ये window मिलेगी जहां आपको अपना email लिखना है फिर continue पर click करना है अब आपको यहाँ अपना नाम लिखना है यहाँ पर ध्यान रखिए given name में आप अपना नाम दीजिए और अगर आपका middle name भी है तो वो भी given name में दीजिए जैसे मेरा middle name है तो मैंने यहाँ लिखा है और family name में अपना surname है तो उसको type कीजिए given name and family name को मिला कर certificate पर नाम आएगा तो इस चीजिए को ध्यान रखिए एक password दे दीजिए जिसमें कम से कम 8 character हों और 8 character में एक number एक symbol और एक capital और small letter भी होना चाहिए इसमें बड़े और छोटे letter भी है और symbol भी है ऐसा करने से strong लिखा आ गया मतलब आपको एक strong password मिल गया है stay signed को मत pick कीजिए अब register पर pick कर दीजिए इससे आपका account बन गया है अब यहाँ पर आप continue to researcher academy पर select कीजिए वैसे अब आप course शुरू कर सकते हों पर इससे पहले आप यहाँ से country name और जहां भी job या पढ़ाई कर रहे हों उसका नाम pick कीजिए अगर इस list में मिलता है तो ठीक है वरना आप other select कीजिए जिससे नीचे आपके institute का नाम type कर पाओ आप कहीं भी special character का use मत कीजिए अब आप education select कीजिए यहाँ से passing year यहाँ से select कीजिए और आपका area यहाँ से pick कर लीजिए यहाँ पर दोनों option को right click कर दीजिए और save account पर click कीजिए save करते ही आप learn page पर हैं देखिए यहाँ career से related भी बहुत कुछ है career path को pick किया है तो यहाँ career आ गया वापस course पर जाने के लिए अब आप यहाँ learn को pick कीजिए एक और बात जब भी आपका account बन जाता है तो आपके दिये हुए email पर elseware का एक email आ जाता है इस तरह से चलिए अब course करते हैं आपको जब भी elseware के courses पर जाना है तो आपको learn पर click करना है यह देखिए यहाँ courses है तो आप चाहें तो यहाँ से course pick कर सकते हो या आप content library पर pick कर सकते हैं जैसे मैंने किया है यहाँ पर अब यहाँ आपको 186 course webinar मिल जाएंगे आप topic, type या language यहाँ से select कर सकते हैं 27 topic हैं जिनमे writing skills, science, peer review, collaboration, funding और book and paper writing जैसे important topic है नीचे जाने पर बहुत से course and webinar हैं और load more पर select करके और भी courses आप कर सकते हैं देखिए यह completion का certificate है इसलिए बहुत easily आपको यह certificate मिल जाता है आपको सिर्फ video देखना है वो भी पूरा और जैसे ही आप पूरा video देखेंगे तो तुरंत आपको यहीं पर certificate of completion मिल जाएगा तो अब मैं इस course को pick कर लेता हूँ तो यह है video यह video शुरू हो चुका है आप यहाँ से full screen भी कर पाएंगे यहाँ पर नीचे आपको course की details और presenter की information मिल जाएगी अब video full complete देख लिया है तो यह आगया certificate download का option यहाँ pick कीजिए download PDF पर click किया तो यह certificate हो गया download यहाँ LJWare का logo है date है MD के signature है यह एक valid certificate है बस इसी तरह आप 186 course और webinar अटेंड कर सकते हैं certificate download कर सकते हैं और अपने resume में add कर सकते हैं research को improve भी कर पाएंगे आप मैं आपको एक और course करके बताता हूँ तो learn पर pick किया content library पर गए इस course को pick किया details नीचे है video play किया पूरा देखा certificate की link मिली यहाँ से आप share कर सकते हैं social media पर और यहाँ से download कीजिए इस तरह से आप यहाँ इस icon को pick करने के बाद कभी भी अपना certificate इस तरह से download कर सकते हैं यहाँ से आप career से related videos को देख कर अपने career को build कर पाएंगे जैसे इस course को देखिए इसमें आपको career choice का बताया गया है आप वापस learn पर click करेंगे तो आगए courses यहाँ आने वाले webinar की भी information है जो 29 September को होने वाला है तो आपको इसे attend करना है तो register now को pick करने से हो गया आपका registration आप यहाँ से course को pick कर पाएंगे जैसे यह मैंने pick किया है तो यहाँ details से इन courses के हर module में certificate मिलेगा पर अगर आप पूरा course करते हैं तो आपको एक full course का भी certificate मिलता है तो दोस्तों यह है LJWare के certification course and webinar यहाँ आपको एक minute से लेकर कई घंटों के courses मिल जाएंगे उमीद है कि आपको पूरी information मिल चुकी होगी इन certificate को आप अपने resume में put कर सकते हैं resume में आप ऐसा mention कीजिए कि आपने course complete किया है LJWare के course में तो आपको वीडियो पसंद आया है तो like कीजिए, comment कीजिए और suggestion भी दीजिए अपनों के साथ share करना मत भूलिए अगर नए है channel पर तो channel को subscribe कीजिए information के लिए bell icon को press कर दीजिए हम अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ नया सीखने के लिए तब तक के लिए सातियो बाई